If you are using DJI Action Cameras and not using MIMO App, then you are missing something. No, everything. मतलब, बिलकुल सपस्थ है. देखते हैं इस वीडियो में, ये आप के लिए क्या कर सकती है? Action Camera को ओन करने के बाद आपको DJI MIMO App को उपन कर लेना है. और देखी, यहाँ पर ऑटोमेटिकली इसने शो करना सुरू कर दिया. अभी कुछ ही टाइम के बाद ये इसको Connect भी कर लेगे. तो Automatically Connect हो जाता है. आईए अब जानने की कोसिस करते हैं इसकी एप को कि इस एप में आपको क्या-क्या Features मिलती है. तो इस वीडियो की Help से आपको ये पता चल जाएगा कि आपको कहाँ पे कौन से सेटिंग मिलेगी. आपका DJI का कोई भी कैमरा हो, इस एप से सेम टाइप की सेटिंग्स आप कर सकते हैं. इसमें Connection होगेरा से रिलेटि जितने पार्ट होगे वो आपको Left Side में मिलेगे और बाकी सारी कैमरा सेटिंग्स आपको Right Side में मिलती हैं. उपर की तरफ देखें तो यहाँ पे Battery Indicator, Connection Indicator, साथ में यहाँ पे Horizontal Balance जो Option है, और कौन सा कैमरा यहाँ पे Connect है, उसका सेमबल भी यहाँ पे दिखाए देगा. इस तरफ यहाँ पे यह Home Settings है, Home Settings की बात करें तो आप Direct Home के उपर चले जाएंगे, DJI MIMO App के अंदर, और यहाँ पे अलग-अलग Settings दिखाए देगे. सबसे पहले अगर आप Camera को सुरू करना चाहते हैं, तो यहाँ से Settings ओन कर दे, Camera बटन को दबाएंगे, तो यह इस इंटरफेस के अंदर आ जाएगा. उसके बाद यहाँ पे Auto Settings है, Auto Settings यह आपको Auto के उपर करना है, Manual के उपर दो Option आपको नजराते हैं, एक Manual है, दूसरा Auto है. यहाँ से आप ISO पे Star Speed आप Set कर सकते हैं, जितनी Star के उपर आप चाहें. ISO adjustment आप Auto Mode के अंदर भी कर सकते हैं, अगर आप कहेंगे, तो इन Settings के बारे में भी एक अलग से वीडियो बनाएंगे, so that कि आप अपने Camera से, Action Camera से Best Video footage ले पाएंगे. नीचे यहाँ वे EV Settings का Option मिलता है, जिसकी Help से आप EV Settings को कर सकते हैं, जो कि Manual के Mode के अंदर ही आपको Available मिलेगा, इस तरीके से यहाँ से आप EV Settings को कम या ज्यादा कर सकते हैं, प्लस या माइनस के ओपर बटन को दबा करें. उसके बाद Second Number में मिलती है Resolution Settings, जिसके अंदर आप 1080p 2.7K, 4x23, 4K, 4K, 4x23 Ratioals के उपर यह सारे चीज़े मिलती हैं, और नीचे की तरफ Frame Rate के Options आपको मिल जाते हैं, जिसकी Help से आप इसको अलग-लग Frame Rate के उपर वीडियो को Record कर सकते हैं. यहाँ पर आप देख सकते हैं, 120 frame per second 4K के उपर बिल जाता है, और 4K, 4x23 में 60 frame rates के उपर आप वीडियो रेकॉर्ड कर पाएंगे. उसके लाबाद दो मोड यहाँ पर दिये गए हैं, एक Power Reserve और दूसरा Standard Mode. पावर रिजर्व की हेल्प से अगर आप चाहते हैं कि आप कैमरा की बैटरी को सेव करें, तो उसके लिए पावर रिजर्व मोड ओन करें, और अगर आप Standard Mode में चाहते हैं, Quality अच्छी चाहते हैं, वीडियो के अंदर कोई compromise नहीं चाहते हैं, तो आप Standard Mode के अंदर जाएं, यहां पे आप Pro Mode को On या Off कर सकते हैं, अगर आप फुली Automatic चाहते हैं कैमरा के उपर अलाए करना, तो यहां से आप इसको सेट कर सकते हैं, Loop Recording On या Off के लिए आप सेट कर सकते हैं, और Loop Recording की सेटिंग्स बहुत सारे लोग मुझे कमेंट करते हैं कि इन सेटिंग्स को कैसे च तरीके से और इस तरीके से अलग-अलग टाइप की क्लिप बनती चलती हैं, इसका दूसरा एक फाइदा या नुक्षान यह होता है कि जैसे ही आपका Memory Card Fill होगा तो यह पहले वाली को डिलीट करना शुरू करतेगा और Next वीडियो को उसके उपर रेकोर्ड करना शुरू करते अब उसके बाद यहाँ पर FOV सेटिंग्स आती हैं, FOV में आप किस mode के उपर इसको चाहते हैं, standard के उपर, wide, extra wide वो सारे options यहाँ पर मिल जाते हैं, उसके बाद आप EIA settings को यहाँ से कर सकते हैं, study, rock study, horizon balancing and horizon study, तो जिस भी mode के अंदर आप चाहें, और नीचे grid lines का option मिल जाता ह आप grid line plus diagonals चाहते हैं, दोनों ही चाहिएं, तो यह कुछ settings थी, left side में, अब right side के अंदर जो settings है, उसके बारे में बात करते हैं, तो सबसे ऊपर यहाँ पर आपको settings मिल जाती है, live stream की, जिसकी help से आप Facebook, YouTube या RTMP आप live stream कर सकते हैं, इस camera को, उसके बारे में detailed में यहाँ बात settings की, इसके बारे में आप चाहते हैं कि पूरा एक detailed review वीडियो बनाया जाए, तो नीचे comment section के अंदर लिखना, मैं बहाँ पर बता हूँगा कि किस तरीके से आप direct YouTube के ओपर, Facebook के ओपर, या इसको as a कहीं दूसरी जगे पर use कर रहे हैं, तो भी इस camera को use किया जा सकता है, वो feature आपको सिर्फ एप के अंदर ही मिलती है, दूसरा यहाँ पर option आता है, photos का, इस camera की help से, आप photos भी ले सकते हैं, आप photo के ओपर click करेंगे, तो photo के ओपर यहाँ पर आपको अलग-अप्शन मिलेंगे, 16 इस नाइट, 4 इस टू 3, 2 ratio के अंदर मिलता है, और यहाँ पर timer on या करन चाहें, आफ करना चाहें, तो उसकी settings आपको मिल जाती है, इनके according, right side में जो settings है, उसके according ही left side में जो settings है, वो भी बदलती चलेंगी, उसके बाद next आता है, यहाँ पर video का, video की left settings मैंने अभी explain की है, वो सारी settings आपको video mode के अंदर मिल जाती है, अब यहाँ पर e-section camera के साथ आ आप zoom in या zoom out कर सकते हैं, with the help of this button, 3x zoom आप कर पाएंगे, और इस तरीके से आप zoom in and zoom out कर पाएंगे, उसके बाद यहाँ पर आता है slow motion का, slow motion में आप videos record करना चाहें, again यहाँ पर settings मिल जाती हैं, जैसे कि आप 8x slow करना चाहते हैं, 4K के उपर आपको मिलता है, यहाँ पर 4x slow motion मिल जाएगा, तो इस तरीके से आप slow motion के अंदर videos record कर पाएंगे, उसके बाद time lapse, time lapse के अंदर उपर भी setting आपको यहाँ पर मिलती हैं, कि कितने time के लिए आप settings चाहते हैं, जैसे 10 minute, 5 minute, 5 minute को 2 second में convert कर दे, 10 minute को, वो आपको सोचना है कि कितने time के लिए 10 minute को 2 second में convert कर दे, 20 10 minute को 2 second में 30 minute को, तो इस तरीके से यह अलग-अलग type की settings हैं, जिसको आप अपने according set कर सकते हैं, मैं just यहाँ पर app की different settings के बारे में बात कर रहा हूँ कि किस तरीके से आप different settings यहाँ पर कर पाएंगे, उसके लिए detailed में कभी किसी और वीडियो में बात करेंगे, आप कहेंगे तो मैं वीडियो इसके बारे में जरूर बना हूँ कि ऐसे आप maximum benefit ले सकते हैं इस camera के साथ, किस पर record करेगा, तो यहाँ पर 3 option मिलते हैं, time-lapse के लिए 1080p, 2.7k and 4k यह options आपको मिल जाते हैं, उसके बाद यहाँ पर option आता है hyperlapse का, यह एक ऐसा वीडियो है जो high speed में, यानि 1080p के उपर जाता है, आप speed को यहाँ से set कर सकते हैं, auto, 2x, 5x, 10x, 30x, किस भी speed पर वीडियो जाते हैं, इसको fast वीडियो भी बोलते हैं, नहीं नहीं, जब भी आप settings करेंगे, तो camera के अंदर भी आप observe करेंगे, जैसे ही मैं settings यहाँ पर change करूँगा, camera के अंदर भी change हो जाए जो भी presently आप use कर रहे हैं, वीडियो recording के लिए, यह सारी settings हैं, जो camera to camera differ करती हैं, अगर आप कोई दूसरा camera, for example, DJ Action 4 या pocket cameras, कोई भी दूसरा camera आप client करते हैं, तो उसके अंदर उसकी जो native settings हैं, वो आपको मिलेंगी, तो यह तो वो settings थी, जिसकी help से आप better videos को record कर पाएंगे पर जो video आपने record कर लिए, उनको आप कैसे देख पाएंगे, और क्या उनको edit भी किया जा सकता है, उसके बारे में देखते हैं, यहां से play का option मिलता है, जो भी videos record किये हैं, वो gallery आपको दिखाई देगी, और इस gallery के अंदर जितने भी videos हैं, photos जो भी आपने record किये हैं, वो सार आपको दिखाई देगी, अगर आपने phone में download कर रखें पहले से तो यहां पर download के अंदर दिखाई देगी, photos, videos इस तरीके से आप अलग-लग भी या सारे एक साथ देखना चाहें, तो एक साथ भी दिखाई देते हैं, आपने कोई भी video, for example, जैसे मान लिया, आपके mobile के अंद जाता है, यहां से trim का filters, colors, उसके बाद यहां पे colors वगरा सेट करना चाहें, तो brightness वगरा वो सारी app के अंदर features मिल जाती है, इसके बार हमें भी अलग से एक video बनाएंगे कि कैसे आप apps से edit कर सकते हैं, क्योंकि यह सबसे बड़ा सवाल है कि action camera की footage को क्या apps से edit किया जा सकता है, तो उसका answer है, हाँ, apps एडिट किया जा सकता है, DJI की app के अंदर ही यहां पे feature मिल जाती है, और जो यह video है, यह 4K video है, और 4K video mobile phone के अंदर आप edit कर सकते हैं, brightness का, contrast का, वो सारे options आपको इसके अंदर मिलेंगे, highlights वगरा, जो basically editing के लिए आपको चाहिए, वो सारी features यहां पे मि नहीं इस तरीके से, वो low resolution के अंदर होगा, अगर आपको इसको high resolution के अंदर edit करना है, तो you have to download this, तो इस तरीके से download करें, तो आप देख सकते हैं, यहां पे बहुत fast speed से यह download होता है video, मैंने पहले से जो download कर रखें video, for example, यहां पे है, और मैं इस video को for example, edit करना चाहूं, तो downloaded video के अंदर भी आपको edit करने का option मिल जाता है, और यहां से यह मिलता है, share के लिए आप Facebook पे, Instagram के ऊपर, या कहीं पे भी direct आप तो share करने का option यहां से आपको मिल जाता है, तो इसके लाव भी इसका एक AI editor है, पे home button के ऊपर click करेंगे, तो देखें, यहां पे सबसे नीचे option edit करेगा, यहां पे जो already जितनी भी इसके templates वगेरा हैं उनसे, यह काफी सारे templates यहां पे मिल जाते हैं, special templates, highlights and shown, यह new project आप start करना चाहते हैं, तो यहां से जो भी videos आपको इसके अंदर select करनी हैं, तो यहां से direct select करेंगे और हम edit कर पाएंगे, या फिर AI editor की help से आप चाहते है कि AI ही आपको पूरा का पूरा edit कर दे, तो वो यहां से यह clips को analyze करेगा, और आपके लिए edit कर देगा, उसमें जो भी song वगेरा है, music वगेरा है, वो सारी चिज़े लगा के देदेगा, यह दिखी, इसने edit कर दिया, मेरी जो एक video थी, उसको automatically edit कर दिया, जो future में आपके लिए आएगी, इस video को मैं अभी edit करके YouTube पे नहीं डाल सका हूँ, यह mounts के लिए है, काफी अच्छी video है, आप देखना उसको भी, तो यहां पे कई सारे option इस editor के अंदर में मिल जाते हैं, जैसे music का, edit का, text, stickers वगेरा, और काफी सारे options हैं, उसके बाद यहां पे export का है, तो कुल इल आपके editing में कोई problem यहां पे आने वाली नहीं है, आपकी लंबे समय से demand थी, and I think यह video आपके लिए helpful रहा होगा, अगर आपको लगता है कि आपके लिए helpful रहा है, तो नीचे comment section के अंदर जरूर लिखें, और अगर आपका कोई भी question या सुसाव है, वो भी हमेशा की तरह लोगता है, जरूर मैं कोई पे रहा है, भी रहा है, तरह नीचे हमेशा की लिए में रहा हैँ, आपका फिर सारं जरूर पीर आपकी यह रहा है बाढ़ी है, टरह रहा है, अपकीशने की कोई कोई...